गुड आफ्टरनून एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. आज हम डील करने वाले हैं 28 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक की वे सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के लिए महत्वपूर्ण है, यानी कि राजकीय समसामयिकी जो 28 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक हुई है, उन्हें हम आज डील करने वाले हैं। और ये जो current affairs है ये आपके अगस्त का वीक वन के नाम से आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो हमारा आज तक का फॉर्मेट हम फॉलो करते आ रहे हैं उसी फॉर्मेट में ही हमने current affairs को डील करने का डिसाइड किया है। सबसे पहला हम देखेंगे इस हफ्ते क्या-क्या चीजें महत्वपूर्ण हमारे लिए रही हैं हमारे राजकीय स्तर पर। सबसे पहला है नियाद नेल्लानार स्कीम। बार-बार ये स्कीम अभी खबरों में कंटिन्यूअसली बना हुआ है। हाल ही में विष्णुदेव सरकार, विष्णुदेव साय बस्तर के दौरे पर रहे हैं और वहां पर फिर से इन्होंने क्या किया है, इस नियाद नेल्लानार स्कीम का एक उल्लेख किया है। इसके बाद में दूसरा हमें देखना है मोर चिन्हारी भवन। तीसरा हम देखेंगे मोर संगवारी। क्या चीजें हैं ये सभी हम अभी आगे चल करके देखते चलेंगे। इसके बाद हम देखेंगे क्या कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो लगातार चर्चित रहे हैं, तो बिल्कुल एक है आपके कौन, आ, रेमन डेका, जो हमारे राज्य के 10वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किए गए हैं। दूसरे हमारे पास में आ जाएंगे बी डी गुरु और ए के प्रसाद। ये दोनों ही व्यक्तियों को हमारे उच्च न्यायालय में जज के रूप में क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है। इसके बाद में हम देखेंगे क्या हमारे पास में कोई चर्चित स्थल है, तो इस हफ्ते हमारे लिए जो आपका 28 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त है, कोई भी ऐसे खास चर्चित स्थल नहीं है जिनके बारे में हमें जानना हो, जो हमारे एग्जाम के लिए उपयोगी हो। फिर हम आगे बढ़ते हुए देखेंगे क्या हमारे पास में कोई महत्वपूर्ण दिवस है, रिपोर्ट्स हैं, अवार्ड्स हैं या फिर ऑनर्स हैं। तो बिल्कुल हमारे पास में हरेली तिहार हमारा इस हफ्ते मनाया गया था, जिसके बारे में हम थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। फाइनली हम जाएंगे किस सेक्शन में, स्पोर्ट्स के सेक्शन में, और यहां पर हम देखेंगे दो हमारे लिए महत्वपूर्ण स्पोर्ट्स समसामयिकी हैं। फोर्टीन्थ sub junior and junior swimming championship आयोजित कराई गई थी हाल ही में, और दूसरा है कीर्ति प्रोग्राम, इनके बारे में हम देखेंगे। फिर हम पहुंचेंगे कुछ विविध तथ्यों में, जिसमें है हमारे पास में स्वच्छ ट्यूलिप और दूसरा है विष्णु देव साय का जो बस्तर दौरा रहा, इसके बारे में हम इंफॉर्मेशन देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है नियाद नेल्लानार स्कीम। पहले देखते हैं ये क्या है। नियाद नेल्लानार मीनिंग आपका अच्छा गांव।
और your good village in local Dandami dialect. ठीक है, मतलब नियाद नेल्ला नार का जो शाब्दिक अर्थ है वो होता है आपका अच्छा गांव। ये क्या है? Under this scheme, amenities and benefits will be provided in villages located within 5 kilometers of security camps in Bastar region. ये जो नक्सल प्रभावित जो आपके गांव है बस्तर आपके डिवीजन का, वहां पर सिक्योरिटी कैंप्स की स्थापना की जाती है ताकि नक्सलवादी गतिविधियों से त्वरित निदान मिला जा सके। और ये जो सिक्योरिटी कैंप्स होती हैं इनको सरकार एक अतिरिक्त काम के लिए भी यूज करती है। इन सिक्योरिटी कैंप्स के 5 किलोमीटर के दायरे में आने वाले जितने भी गांव होते हैं उन्हें स-, उन गांवों में सरकारी योजनाओं को पहुंचाने का कार्य भी किया जाता है। और यही स्कीम है क्या, नियाद नेल्ला नार स्कीम। मतलब सरकारी योजनाओं को नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के ग्रामों तक पहुंचाने के लिए और गांवों का सर्वांगीण विकास करते हुए वहां के लोगों का सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक विकास करने के लिए स्कीम लाया गया है जिसको बोला जाता है क्या, नियाद नेल्ला नार स्कीम। इसके तहत जो नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में सिक्योरिटी कैंप्स होते हैं उनके 5 किलोमीटर के बहुत सारे सिक्योरिटी कैंप्स होते हैं, हर सिक्योरिटी कैंप के 5 किलोमीटर के रेडियस में आने वाले जो गांव होते हैं वहां पर सरकारी योजनाओं को पहुंचाते हैं कौन, ये सिक्योरिटी पर्सनल्स। ठीक है, वर्तमान में 53 वेलफेयर स्कीम जो 17 डिपार्टमेंट है छत्तीसगढ़ के उनको प्रोवाइड किया जा रहा है कहां पर, गांवों में। मतलब कुल मिलाकर के 17 डिपार्टमेंट्स की 53 जो आपकी लोक कल्याणकारी, अ, योजनाएं हैं उन्हें ग्रामों तक पहुंचाया जा रहा है। किसके माध्यम से, नियाद नेल्ला नार स्कीम के माध्यम से। हम इसे पहले भी पढ़ चुके हैं, अभी ये फिर से वापस इसलिए आया है क्योंकि विष्णु देव साय जो है वो बस्तर के दौरे पर रहे हैं और वहां पर इन्होंने लोहांडी गुड़ा में ये नियाद नेल्ला नार स्कीम का फिर से क्या किया है, उल्लेख किया है। ठीक है, चलिए वही चीज आपका हिंदी में है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है ये है हमारा मोर चिन्हारी भवन, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या है ये, एक बार पढ़ते हैं फिर आगे समझने की कोशिश करते हैं। ये प्रवासी संसाधन केंद्र के रूप में होंगे, याद रखिएगा इसे प्रवासी संसाधन केंद्र के रूप में ये होंगे। छत्तीसगढ़ के प्रवासी श्रमिकों को भारत के उन 10 राज्यों की 30 योजनाओं का लाभ प्रदान करना जहां छत्तीसगढ़ से अधिकतम श्रमिक पलायन होता है। यानी कि जो हमारे छत्ती-, हमारा जो छत्तीसगढ़ राज्य है ये लेबर इंटेंसिव स्टेट है, हमारे पास में लेबर्स जो है उनकी अधिकायत है और यहाँ पर रोजगार पूर्णतः न मिल पाने के कारण हमारे जो श्रमिक भाई हैं, लेबर भाई हैं, वो पलायन करते हैं कहाँ पर, दूसरे राज्यों में। इनके पलायन करने के कारण होता यह है, जो छत्तीसगढ़ राज्य की लोक जनहितकारी योजनाएं होती हैं या फिर जिस राज्य में ये पलायन करते हैं वहां की जनहितकारी आपकी योजनाएं होती हैं, उनका लाभ इन्हें नहीं मिल पाता, क्योंकि इनका डोमिसाइल होता है छत्तीसगढ़ और ये रह रहे होते हैं कहीं और पर, है ना। तो इसके लिए हमारी जो सरकार है छत्तीसगढ़ की विष्णुदेव सरकार, इन्होंने दस राज्यों में दस राज्यों में कुल मिलाकर के लगभग आपका तेईस ऐसे भवनों का निर्माण करने का एक निर्णय लिया है, जिस भवन में जाकर के प्रवासी जो श्रमिक होंगे वो अपने आप को रजिस्टर कर लेंगे और फिर छत्तीसगढ़ की कुल लगभग तीस जो स्कीमें हैं, तीस आपकी योजनाएं जो हैं, लेबर सेंट्रिक जो योजनाएं हैं, उनका लाभ उन्हें उस राज्य में भी दिया जाएगा जहां पर वो प्रवास करेंगे। किसके माध्यम से? मोर चिन्हारी भवन के माध्यम से। आप इसको एक एम्बेसी के रूप में देख सकते हैं, जैसे भारत की एम्बेसी अगर दूसरे कंट्रीज में है तो वहां पर भारत के लोग जाकर के अपने आप को रजिस्टर करा करके काफी सारी सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ की सरकार ने छत्तीसगढ़ के प्रवासी जो आपका लेबर्स हैं, श्रमिक भाई हैं, उनके लिए एक क्या खोला है, माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर के रूप में दस राज्यों में मोर चिन्हारी भवन बनाया जाएगा, ताकि उन्हें छत्तीसगढ़ की जो लोक हितकारी जनहितकारी योजनाएं हैं उनका बेनिफिट दिया जा सके। ठीक है, इसका नाम क्या है? मोर चिन्हारी भवन। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ये। भारत के दस राज्यों में कुल मिलाकर लगभग तेईस चिन्हारी भवन स्थापित किए जाएंगे, <clears throat> जिसमें से मुख्य ये जो दस राज्य हैं ये कौन-कौन से हैं ये देख लीजिए। दिल्ली, पंजाब, गुजरात, हरियाणा, तमिलनाडु, कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर। यानी कि इसमें से आठ राज्य हैं और दो क्या हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं या फिर यूनियन टेरिटरीज हैं, है ना। ये कौन-कौन सी जगह है इसको देख लीजिए। दिल्ली, पंजाब, गुजरात, हरियाणा, तमिलनाडु, कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर। और यहाँ पर हमारी कुल मिलाकर के तीस जो लेबर सेंट्रिक आपकी योजनाएं हैं छत्तीसगढ़ राज्य की, उनको इन श्रमिक भाइयों को जो पलायन करके माइग्रेट करके दूसरे राज्यों में जाते हैं अपनी आजीविका के लिए, है ना, उनको देना है। टॉप फाइव जो हमारी स्कीम्स है इस तीस में से उनको हम देख लेते हैं। On death of labours compensation of one lakh rupees and on permanent disability fifty thousand rupees is being provided. यानी कि अगर किसी श्रमिक भाई की श्रम के द्वारा, अ, दौरान मृत्यु हो जाती है तो उसे कितना, उसके परिवार वालों को एक लाख रुपए का कंपनसेशन दिया जाता है। साथ ही अगर उसे कोई परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है, है ना, उस स्थिति में उसे पचास हजार दिया जाता है। दूसरी जो योजना है इसका नाम है महतारी जतन योजना। महतारी जतन योजना में प्रथम दो बच्चों के पैदा होने पर जो श्रमिक महिलाएं हैं उन्हें कितना रुपए दिया जाता है? बीस हजार रुपए दिए जाते हैं, यानी कि कुल मिलाकर के चालीस हजार रुपए दिए जाते हैं। किन्हें? जो फीमेल लेबरर्स हैं उन्हें। किस नाम से ये योजना चल रही है? महतारी जतन योजना चल रही है। पहले दो बच्चों के जन्म पर इन्हें बीस हजार रुपए दिए जाते हैं। तीसरा दिया जाता है जो श्रमिक भाई होते हैं उनके बच्चों को 500 से लेकर के 15,000 तक स्टाइपेंड दिया जाता है इनके शिक्षा के स्तर के हिसाब से। यानी कि ये अगर बिल्कुल नर्सरी, केजी वन, किंडरगार्टन्स में है तो उन्हें पाँच सौ रुपए का स्टाइपेंड दिया जाएगा बच्चों को उनकी शिक्षा के लिए। उसी तरह से स्नातकोत्तर तक यानी कि ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन तक के बच्चों को क्या दिया जाता है? स्टाइपेंड दिया जाता है, जिसका एक रेंज है कहां से कहां तक, पांच सौ रुपए से पंद्रह हजार रुपए तक, है ना। चौथी जो स्कीम है, मुख्य स्कीम है, ये है मुख्यमंत्री नोनी बाबू मेधावी योजना। नोनी बाबू मेधावी योजना। अब इसमें जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स होते हैं, है ना, जो श्रमिक भाइयों के, श्रमिक परिवारों से बिलोंग करते हैं, उनके जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें क्या दिया जाता है? दो लाख रुपए का एक प्राइज मनी के रूप में इन्हें दिया जाता है, जो किस नाम से होता है? मुख्यमंत्री नोनी बाबू मेधावी योजना, है ना, जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स होते हैं उनको दिया जाता है। पांचवा जो है ये है आपका सीरियस इलनेस में, सीरियस इलनेस के केस में पचास हजार तक का इन्हें क्या दिया जाता है? कंपेंसेशन दिया जाता है। ये वो मेजर फाइव आपके लेबर सेंट्रिक योजनाएं हैं जो छत्तीसगढ़ में चल रही हैं। कुल मिलाकर के ऐसी ही तीस योजनाओं का फायदा उन माइग्रेटरी लेबर्स को दिलाने के लिए मोर चिन्हारी भवन के नाम से राज्य सरकार क्या करने वाली है? दस राज्यों में भवनों का निर्माण करने वाली है, जहां पर जो प्रवासी श्रमिक हैं वो अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं और छत्तीसगढ़ की इन योजनाओं को क्या कर सकते हैं, लाभ उसका ले सकते हैं। और एक कुछ विविध तथ्य यहाँ पर हमारे लिए है, जो केंद्रीय श्रम मंत्री हैं उनका नाम है क्या? मनसुख मंडाविया। और जो छत्तीसगढ़ के लेबर मिनिस्टर हैं या श्रम मंत्री हैं उनका नाम है क्या? लखन लाल देवांगन। तो इतनी बातें हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। मृत्यु पर एक लाख रुपए तथा स्थायी विकलांगता पर पचास हजार रुपए दिए जाते हैं मुआवजे के रूप में। महतारी जतन योजना में महिला श्रमिकों के प्रथम दो बच्चों के जन्म पर बीस हजार रुपए।
श्रमिकों के बच्चों को 500 से लेकर 15,000 रुपए तक का वजीफा दिया जाता है, स्टाइपेंड दिया जाता है। मुख्यमंत्री नोनी बाबू मेधावी योजना के तहत श्रमिकों के मेधावी बच्चों को 2 लाख रुपए क्या दिए जाते हैं, प्राइज मनी के रूप में दिए जाते हैं। और गंभीर बीमारी की स्थिति में 50,000 रुपए का योगदान दिया जाता है सरकार द्वारा। ये मेजर 5 क्या है, लेबर सेंट्रिक योजनाएं हैं। ऐसी कुल मिलाकर के 30 हमारे राज्य में चल रही हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे चलते हैं, ये भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और ये है मोर संगवारी पूर्ववर्ती मितान योजना। जो भूपेश बघेल सरकार की मितान योजना रही है उसका नाम बदल करके अब कर दिया गया है क्या, मोर संगवारी योजना। बाकी सारी चीजें इसमें सेम है, केवल नाम बदल दिया गया है क्या, मितान योजना से इसे कर दिया गया है क्या, मोर संगवारी योजना, जिसका उद्देश्य क्या है, नागरिकों को उनके घर के दरवाजे पर विभिन्न सरकारी सेवाएं उपलब्ध कराना, यानी कि डोर स्टेप्स पर जो आपकी गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उनकी सर्विसेज को प्रोवाइड करना है क्या मितान योजना का उद्देश्य। ठीक है, नागरिक इन सेवाओं का लाभ उठाने के लिए 14545 पर जो टोल फ्री नंबर है इस पर कॉल करके आप अपने सुविधाओं का आ, फायदा उठा सकते हैं, है ना। तो मितान योजना क्या रही है, जो भूपेश सरकार में मितान योजना रही है उसको बदल करके, उसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है, मोर संगवारी योजना कर दिया गया है। मोर संगवारी योजना क्या है, जो आपका राज्य सरकार की कुछ सेवाएं हैं जैसे कि जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाना, आय प्रमाण पत्र बनवाना, आधार कार्ड बनवाना, इसके लिए आप 14545 पर कॉल करके जो संगवारी होंगे उनको बोल सकते हैं कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट बनवाना है, वो आपके घर पर आएंगे, आप लोगों से रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट लेंगे और जा करके उसे प्रोसेस करेंगे जो भी विभाग में आपको काम होगा। ठीक है, जो मुख्य प्रकार के इसमें काम किए जा रहे हैं, ऐसे तो कुल मिलाकर के आपके कितने 27 सेवाओं का इसमें आप फायदा उठा सकते हैं, मतलब 27 प्रकार की सेवाओं का फायदा उठा सकते हैं। उदाहरण के तौर पर जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र आप बनवा सकते हैं, विवाह पंजीकरण करवा सकते हैं, दुकान और प्रतिष्ठान का पंजीकरण करा सकते हैं, राशन कार्ड बनवा सकते हैं, आधार कार्ड बनवा सकते हैं, आय प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, जाति प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, निवास प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। और कुल मिलाकर के ऐसे 27 सेवाओं का आप क्या ले सकते हैं, इसमें लाभ ले सकते हैं, है ना। ऐसे कुछ और भी योजनाएं हैं जिनका नाम विष्णुदेव सरकार में क्या कर दिया गया है, बदल दिया गया है। इनके बारे में हल्की सी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। जैसे कि जो आपका खूबचंद बघेल स्वास्थ्य योजना थी, है ना, जो भूपेश सरकार द्वारा शुरू की गई थी, अब उसका नाम हो जाएगा शहीद वीर नारायण सिंह स्वास्थ्य योजना। उसी प्रकार जो राजीव गांधी किसान न्याय योजना थी, अब उसका नाम हो जाएगा कृषक उन्नत योजना, कृषक उन्नत योजना। और जो गोठान योजना थी उसे अब बनाकर दिया क्या गया है, गोवंश अभ्यारण्य कर दिया गया है। तो ये कुछ मुख्य प्रकार की आपकी योजनाएं थी जो भूपेश सरकार में शुरू हुई और इनका नाम वर्तमान में बदल दिया गया है। मितान योजना एक चार पांच चार पांच इसका टोल फ्री नंबर है, अब इसे क्या कर दिया गया है, मोर संगवारी योजना कर दिया गया है। खूबचंद बघेल स्वास्थ्य योजना अब किस नाम से जाना जाएगा, शहीद वीर नारायण सिंह स्वास्थ्य योजना के नाम से जाना जाएगा। इसके बाद में जो राजीव गांधी किसान न्याय योजना थी ये किस नाम से जानी जाएगी, कृषक उन्नत योजना के नाम से जानी जाएगी। और जो गोठान योजना थी इसे अब किस नाम से जाना जाएगा, तो गोवंश अभ्यारण्य के नाम से इसे जाना जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें हैं। इसके बाद में हम देखते हैं हमारे लिए चर्चित व्यक्ति या फिर इस हफ्ते खबरों में रहने वाले कौन ऐसे व्यक्ति हैं, है ना। तो सबसे पहले हमारे लिए हैं रेमन डेका। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 27 जुलाई 2024 को रेमन डेका को छत्तीसगढ़ का राज्यपाल नियुक्त किया है। उन्होंने छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रमेश सिन्हा के समक्ष शपथ ली है। यानी कि जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं हमारे ऑनरेबल रमेश सिन्हा जी, <clears throat> इन्होंने इन्हें ओथ दिलाई है किसे, रेमन डेका सर को, और ये बन गए हैं हमारे राज्य के दसवें गवर्नर। दसवें नंबर के क्या बन गए हैं, ये हमारे गवर्नर बन गए हैं। ठीक है, इनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। He was a member of parliament Lok Sabha in sixteenth Lok Sabha and represented मन, अ, मन गल्डोई, मंगलदोई, मंगलदोई नामक लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी है जो कि असम में है, जिन्होंने वहां से चुन करके सोलहवीं लोकसभा जो 2014 से 2019 तक की थी, वहां से ये क्या बने थे, सांसद बने थे। ठीक है, इसके बाद में <clears throat> उच्च न्यायालय के प्रमुख रमेश सिन्हा ने श्री डेका को क्या किया है, पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। असम से ताल्लुक रखने वाले ये 70 वर्षीय डेका दो बार संसद चुने गए हैं और भारतीय जनता पार्टी के असम राज्य की इकाई के अध्यक्ष के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है। वे भाजपा के संस्थापक सदस्यों में से एक रहे हैं। ठीक है, यानी कि Hailing from Assam, 70 year old Deka was elected a member of parliament twice. 2009 और 2014 में दो बार ये संसद के रूप में हमारे पार्लियामेंट में देखने को मिले थे। साथ ही भारतीय जनता पार्टी का जो असम यूनिट है उसके प्रेसिडेंट रहे हैं और ये भारतीय जनता पार्टी के फाउंडिंग मेंबर्स में से एक रहे हैं। कौन? रेमंड डेका। और ये हमारे राज्य के दसवें गवर्नर के रूप में हमें देखने को मिलते हैं। जो आपका गवर्नर होता है संवैधानिक रूप से, इसका जो उल्लेख मिलता है या संबंधित इससे जो अनुच्छेद है, ये एक सौ तिरपनवें संविधान के अनुच्छेद से लेकर के एक सौ बैसठ तक आपको गवर्नर देखने को मिलते हैं, जिसमें एक सौ तिरपनवां जो आपके लिए अनुच्छेद है ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इसके ही माध्यम से बताया जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में बताया गया है कि हर राज्य के लिए एक क्या होगा, गवर्नर होगा। लेकिन इसमें सातवें संविधान संशोधन करते हुए, सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट करते हुए ये जोड़ दिया गया है कि किसी एक व्यक्ति को एक या एक से ज्यादा राज्यों या यूनियन टेरिटरीज का क्या बनाया जा सकता है, गवर्नर बनाया जा सकता है। ये किसमें बताया जा रहा है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में। वहीं जो आपका अनुच्छेद एक सौ चौवन है, इसमें बोला जाता है क्या, जो राज्य की कार्यकारी शक्ति होगी वो किस पर निहित होगी, वो राज्यपाल पर या फिर गवर्नर पर निहित होगी। यानी कि जो एग्जीक्यूटिव आपका, अ, पावर होगा राज्य का, वो किसके वहां, किस पर निहित होगा, गवर्नर पर होगा। और ये बताने वाला कौन सा है, अनुच्छेद एक सौ चौवन। एक सौ पचपन में बताया जाता है क्या, एक सौ पचपन में बोला जाता है राष्ट्रपति द्वारा क्या किया जाएगा, गवर्नर का, अ, नियुक्ति की जाएगी। गवर्नर की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी, राज्यपाल के द्वारा की जाएगी। ये सभी बातें बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती हैं। यानी कि कुल मिलाकर के आपका जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेकर के एक सौ बैसठ तक है, जो गवर्नर को डेडिकेटेड है, एक राज्य के गवर्नर के संवैधानिक, अ, प्रारूप को डेडिकेटेड है, ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और साथ में एक संविधान संशोधन जो है कौन सा, सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए रेमंड डेका छत्तीसगढ़ के कौन से क्रम के राज्यपाल हैं, तो ये आपके दसवें क्रमांक के राज्यपाल हैं। ठीक है, कौन-कौन अभी तक हमारे गवर्नर रहे हैं, इसकी एक लिस्ट हमारे पास में है, इसे हम देख लेते हैं। सबसे पहले रहे हैं कौन, दिनेश नंदन सहाय, डी एन सहाय।
दूसरे रहे हैं कृष्णा मोहन सेठ, तीसरे रहे हैं ई एस एल नरसिम्हन, चौथे रहे हैं शेखर दत्त, पांचवे रहे हैं राम नरेश यादव, छठवें रहे हैं बलराम दास टंडन, सातवीं रही हैं आनंदीबेन पटेल और ये छत्तीसगढ़ की पहली क्या रही हैं, गवर्नर रही हैं। उसके बाद में रहे हैं आपके कौन, अनुसुईया उइके, नौवें नंबर पर रहे हैं विश्वभूषण हरिचंदन और इनके बाद में फाइनली अब आ गए हैं कौन, आपके रमेश रेमन डेका सर, है ना। और ये क्या बन गए हैं आपके दसवें क्रमांक के गवर्नर बन गए हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। इनमें से दो जो रहे हैं, राम नरेश यादव और आनंदीबेन पटेल, इन दोनों को ही आकस्मिक रूप से क्या किया गया था, दूसरे राज्य के ये गवर्नर्स थे, इन्हें एडिशनल चार्ज में क्या बनाया गया था, कुछ समय के लिए छत्तीसगढ़ के क्या बनाए गए थे, ये गवर्नर्स बनाए गए थे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये क्या थे, एक्टिंग गवर्नर्स थे, है ना। ऐसा नहीं होगा कि हम जब गिनती करेंगे तो रेमंड डेका को हम आठवें क्रमांक के गिनेंगे, ऐसा नहीं होगा। ये कौन से क्रमांक के होंगे, दसवें क्रमांक के ही होंगे। और ये बात आपको क्लियर हो जाएगी किसमें, जब आप राज राजभवन जो हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है छत्तीसगढ़ का, वहां पर जाएंगे तो ये दसों के नाम लाइन से ही आपको मिलेंगे। कहीं पर भी ये लिखा नहीं मिलेगा कि राम नरेश यादव जी एक्टिंग गवर्नर थे या फिर आनंदीबेन पटेल क्या थी, एक्टिंग गवर्नर थी। इन्हें एडिशनल चार्ज मिला था। और ये किसमें बताया गया है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में ही बोला गया है कि किसी एक व्यक्ति को एक से ज्यादा बार, माफ कीजिएगा, एक सौ एक से ज्यादा राज्यों का गवर्नर बनाया जा सकता है। इसी के साथ में आपका भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ छप्पन भी है, 156, जिसमें बोला गया है कि गवर्नर का जो टेन्योर होगा या फिर कार्यकाल होगा वो राष्ट्रपति के क्या होगा, प्रसाद पर्यंत होगा। दूसरी बात इसी आपके अनुच्छेद में बोली गई है, अगर राष्ट्रपति इन्हें अपने नियत कार्यकाल से पहले नहीं हटाता तो इनका कार्यकाल कुल मिलाकर के कितना होगा, पांच वर्षों का होगा। यानी कि जो क्रक्स है वो है इनका जो कार्यकाल होता है गवर्नर्स का, वो होता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। अगर राष्ट्रपति इन्हें, ऐसा तो नहीं है ना कि कभी भी नहीं हटाएंगे तो कभी नहीं हटेंगे, इसलिए इसका जो क्लॉज नंबर वन है इसमें बोल दिया गया है क्या, प्रेसिडेंट के प्लेजर के द्वारा, प्रेसिडेंट्स प्लेजर। लेकिन भारतीय संविधान अनुच्छेद एक सौ छप्पन का जो क्लॉज दो है इसमें बोला गया है गवर्नर्स का जनरल जो कार्यकाल होगा वो कितने का होगा, पांच सालों का।
और तीसरा जो क्लॉज है, इस क्लॉज में ये बोल दिया गया है कि अगर इनका कार्यकाल किसी भी तरीके से समाप्त कर दिया गया हो, चाहे वो पांच साल पूरे होने पर समाप्त हो गया हो या फिर राष्ट्रपति ने इनका कार्यकाल चाहे चार दिन में हो चाहे चार साल में हो, अगर समाप्त कर दिया है तो भी ये अपने पद पर तब तक बने रहेंगे जब तक इनका जो सक्सेसर होगा, यानी कि जो अगला गवर्नर होगा वो नहीं आ जाता, तब तक की स्थिति में ये क्या रहेंगे, अपने पद पर बने रहेंगे। ठीक है, इसलिए हम ये दोनों आर्टिकल्स को आधार मान करके और हमारी जो छत्तीसगढ़ सरकार का राजभवन का ऑफिशियल वेबसाइट है उन दोनों को आधार मानते हुए हम ये मानेंगे कि जो रेमंड डेका सर हैं ये छत्तीसगढ़ के क्या है, दसवें राज्यपाल के रूप में हमें देखने को मिलते हैं। इसमें आगे जो भी अपडेट्स होंगे वो अपडेट कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा ये विवादित सवाल हो जाता है कि रेमंड डेका सर अगर हमसे, जब तक आपसे ये ना पूछा जाए कि पूर्णकालिक रूप से रेमंड डेका सर कौन से क्रम के गवर्नर है, जब आपको ये पूर्णकालिक अलग से मेंशन कर देगा तब हमको ये समझ में आ जाना चाहिए कि जो अतिरिक्त प्रभार है ये उसे नहीं चुन रहा है, है ना, ये उसे नहीं अपने ऑप्शन में ले रहा है। ये हमको देखना होगा जब हम एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे तब। आगे चलते हैं, अगला जो हमारे चर्चित व्यक्ति हैं ये हैं आपके बी डी गुरु और ए के प्रसाद। इन्हें छत्तीसगढ़ की हाई कोर्ट का सोलहवां और सत्रहवां जज नियुक्त किया गया है। यानी कि अभी हमारा जो सीजे हैं रमेश सिंह, रमेश सिन्हा जी, है ना, वर्तमान में हमारे जो मुख्य न्यायाधीश हैं छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के वो कौन है, रमेश सिन्हा जी। इनके साथ में कुल मिलाकर के चौदह और जजेस थे हमारे हाई कोर्ट में। अब इन दोनों की नियुक्ति के बाद में कुल मिलाकर के कितने हो जाएंगे, सत्रह जजेस हो जाएंगे, इंक्लूडिंग कौन, रमेश सिन्हा। जबकि जो हमारा टोटल कैपेसिटी है छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट की वो बाईस जजों की है, है ना। टोटल नंबर ऑफ जजेस will now be seventeen, though a total of 22 जजेस has been prescribed for Chhattisgarh. In Indian scheme of judicial system, High courts work below the Supreme Court. The judiciary in the state consists of a high court and a hierarchy of subordinate courts. The institution of High Court originated in India in 1862 when high courts were set up at Bombay, Calcutta and Madras. यानी कि जो हाई कोर्ट है ये हमारी जुडिशियल सिस्टम जो है भारत की इंटीग्रेटेड एंड सिंगल आपका जो जुडिशियरी बोला जाता है, इसमें सबसे ऊपर होते हैं कौन, सुप्रीम कोर्ट, और दूसरे नंबर पर होते हैं हाई कोर्ट। जितने भी राज्य में कुल मिलाकर के हमारे पच्चीस हाई कोर्ट हैं हमारे देश में। 25 के 25 हाई कोर्ट जो है ये किसी के भी सबऑर्डिनेट नहीं है, केवल और केवल किसके सबऑर्डिनेट है? सुप्रीम कोर्ट के। यानी कि पहले रैंक में आएगा सुप्रीम कोर्ट, दूसरे रैंक में आएंगे ये 25 हाई कोर्ट्स, और उसके बाद में एक हायरार्की है सबऑर्डिनेट कोर्ट्स की। जो हाई कोर्ट है इसका जो शुरुआत हुआ था या फिर एज अ इंस्टीट्यूट ये हमारे भारत में आया था कब? अठारह में, जब बॉम्बे, कैलकाटा और मद्रास में हाई कोर्ट्स की क्या की गई थी? स्थापना की गई थी। ठीक है, वर्तमान में हमारे लिए बी डी गुरु और ए के प्रसाद को मिला करके सत्रह जजेस हो गए हैं हमारे छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट में, और हमारे जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं कौन? रमेश सिन्हा। ठीक है, The Constitution of India provides a high court for each state. However, Parliament is authorized to declare a common high court for two or more states. है ना, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक कॉमन हाई कोर्ट का गठन किया जा सकता है। ये पावर किसके पास में है? तो ये पावर पार्लियामेंट के पास में है, भारतीय संसद के पास में है। इसके बाद में जो क्षेत्राधिकार होता है, टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन होता है एक हाई कोर्ट का, वो को टर्मिनस होता है टेरिटरी ऑफ स्टेट से, मतलब एक राज्य की जितने क्षेत्रफल है वहां तक ही उसका क्षेत्राधिकार होता है एक हाई कोर्ट का, है ना। Parliament has been empowered to extend और curtail the jurisdiction of a high court over a union territory. किसी केंद्र शासित प्रदेश तक किसी दूसरे हाई कोर्ट के पावर को बढ़ाना हो या फिर किसी हाई कोर्ट के पावर को कम करना हो, ये वाली ताकत भी किसके पास में है? आपके भारत के संसद के पास में है, पार्लियामेंट के पास में है। ठीक है, Organisation of high court, the number of जजेस in high court unlike Supreme Court is decided by President of India rather than Parliament. यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या होगी उसका निर्धारण किया जाता है संसद द्वारा, पार्लियामेंट द्वारा, लेकिन जो हाई कोर्ट में जजेस की संख्या होती है वो डिसाइड किया जाता है किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, ना कि आपके देश के संसद के द्वारा। ये हमें बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। तो पार्लियामेंट के पास में क्या-क्या पावर्स हैं? एक तो इसके पास में पावर है कि सुप्रीम कोर्ट में कितने जजेस होंगे ये ये निर्धारित कर सकती है संसद। दूसरा ये क्या कर सकते हैं, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक कॉमन क्या बना सकते हैं, हाई कोर्ट बना सकते हैं, या फिर एक राज्य और एक या एक से अधिक यूनियन टेरिटरीज के लिए हाई कोर्ट नियुक्त कर सकते हैं। तीसरा ये क्या कर सकते हैं, जो क्षेत्राधिकार होता है एक आपका हाई कोर्ट का, किस रूप किस संदर्भ में, एक यूनियन टेरिटरी के संदर्भ में उसे बढ़ा या घटा सकती है कौन? पार्लियामेंट, है ना। लेकिन जो जजेस की संख्या होगी किसमें, हाई कोर्ट में, उसका निर्धारण करेगा कौन, राष्ट्रपति करेगा, ना कि पार्लियामेंट करेगा। इतनी बातें आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं क्योंकि हाल ही में छत्तीसगढ़ में दो नए क्या किए गए हैं, मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, चलिए <clears throat> आगे चलते हैं। इसमें थोड़ा सा हमें और जानना यह है कि किस प्रकार जो जजेस हैं उनकी नियुक्ति की जाती है। द जजेस of high court are appointed by the president of India, point number one. राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाता है, जो हाई कोर्ट के जज होते हैं उनकी नियुक्ति की जाती है, पहली बात। दूसरी बात, <clears throat> the chief justice of high court is appointed after consultation with CJI and governor of the state concerned. यानी कि जो मुख्य न्यायाधीश होंगे एक राज्य के हाई कोर्ट की, उनका जो नियुक्ति होगा वो करेंगे तो प्रेसिडेंट ही, लेकिन कैसे करेंगे, पहले वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होंगे और जिस राज्य की हाई कोर्ट है उन दोनों के गवर्नर, उसके गवर्नर और जो आपके, अ, सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई हैं, इन दोनों से परामर्श लेने के बाद राष्ट्रपति क्या करेंगे, एक राज्य के, अ, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करेंगे। अगर एक से ज्यादा, अ, राज्यों या फिर यूनियन टेरिटरीज के क्या होंगे, अ, हाई कोर्ट होंगे, यानी कि एक हाई कोर्ट है जिसका क्षेत्राधिकार एक से ज्यादा राज्यों तक में फैला होगा, वहां का जो चीफ जस्टिस होगा उसकी नियुक्ति करने के लिए सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और जो राज्य है उन सभी के गवर्नर्स, जितने भी गवर्नर्स होंगे उन सभी से सलाह लेने के बाद ही राष्ट्रपति क्या करेगा, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करेगा। <clears throat> इसके बाद में मुख्य न्यायाधीश के अलावा जो अन्य जजेस होंगे उनकी नियुक्ति करने के लिए, अ, सीजेआई द्वारा यह बोला गया है एक कोलेजियम से क्या किया जाएगा, कंसल्ट किया जाएगा। In case of appointment of other जजेस to high court it was opined that, opined that CJI, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, should consult a collegium of two senior most जजेस of supreme court before recommending a name to president of India in seminal third जजेस केसेस। मतलब जो थर्ड जजेस का केस हुआ था उसमें यह बोला गया है जो सीजेआई से परामर्श लेता है प्रेसिडेंट, है ना, अन्य जजों की नियुक्ति के लिए, <clears throat> उसमें जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो एक कॉलेजियम से क्या करेगा, पहले अपना कंसल्ट करेगा, रिकमेंडेशन लेगा, और उस कॉलेजियम में कितने होंगे, दो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे।
उसके बाद ही ये क्या करेगा, राष्ट्रपति को अपना परामर्श देगा कि इस इस व्यक्ति को हम क्या कर सकते हैं, जज के रूप में नियुक्त कर सकते हैं हाई कोर्ट के। तो ये तीन मुख्य बातें हैं। एक तो क्या है, जो जजेस होते हैं हाई कोर्ट के उन सभी को नियुक्त कौन करेंगे, राष्ट्रपति करेंगे। <clears throat> दूसरी बात क्या है, जो चीफ जस्टिस होंगे एक हाई कोर्ट के, उनके लिए, उनको <clears throat> नियुक्त करने के लिए जो राष्ट्रपति हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे उनका, और जिस राज्य के या फिर एक से अधिक अगर राज्य है तो उन राज्यों के गवर्नरों से सलाह लेकर के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कर दी जाएगी। उसके बाद में जो अन्य आपके क्या होंगे, जजेस होंगे, उनकी नियुक्ति के लिए ये जो सीजेआई होंगे ये एक कॉलेजियम से क्या करेंगे, कंसल्ट करेंगे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के दो मोस्ट सीनियर जजेस होंगे। इनसे परामर्श लेने के बाद सीजेआई क्या करेंगे, राष्ट्रपति को अपने, अ, कंसल्ट करेंगे या फिर राष्ट्रपति को अपना परामर्श देंगे, और फिर राष्ट्रपति क्या करेगा, जजेस को नियुक्त करेगा। ठीक है, हालाँकि ये आपका बेसिक जीएस का पार्ट है। आगे चलते हैं, कोई हमारे पास ऐसे खास, अ, स्थान नहीं है जो हमारे लिए न्यूज में बने हो। अगला हमारा जो सेक्शन आ जाएगा ये हो जाएगा important days, reports, awards and honours. हाल ही में छत्तीसगढ़ में हरेली तिहार मनाया गया है, ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा हम इंफॉर्मेशन देखते हैं। Known as the first festival of folk culture of Chhattisgarh, Hareli is celebrated on new moon day of Shravan month of Hindu calendar. It is also known as Hariyali Amavasya. यानी कि छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति का प्रथम त्योहार के रूप में जाने जाने वाले हरेली को हिंदू कैलेंडर के श्रावण मास की अमावस्या को मनाया जाता है। इसे हरियाली अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। यह धान की फसल की बुआई यानी कि धान रोपाई पूरी हो जाने के बाद मनाया जाता है और इसके बहुत सारे रंग हैं, मतलब ये विविध रूप से हमें मनाया जाता है। It is celebrated after completion of sowing of paddy crop and has vivid colours, यानी कि ये बहुत बहुत सारे आयामों में मनाया जाता है। इस हरेली तिहार के बहुत सारे आयाम हैं जिसमें से हम कुछ आयामों को समझने की कोशिश करते हैं। एक है सबसे पहला हमारे पास में ट्रेडिशन यानी कि परंपरा। परंपरागत रूप से हम किस प्रकार से इसे मनाते हैं हरेली को, जो हमारे लोक संस्कृति का पहला त्योहार माना जाता है छत्तीसगढ़ का। Farmers worship their tools with a wish of having good harvest. It is tradition to walk using gedi.
Which is a long wooden pole like structure with foot rests. Once Gedi was used to protect against mud and reptiles during monsoon. Branches of neem tree are decorated on doors of house to protect against mosquitoes and other infectious insects. ये वो ट्रेडिशन है जिस जो बेसिकली हमारे पूरे छत्तीसगढ़ में हरेली के जो आपका परंपरागत रूप से मनाई जाती है, यानी कि जो किसान होते हैं वे अपने कृषि उपकरणों की पूजा करते हैं, फसलों की अच्छी कामना के लिए पूजा करते हैं और साथ में गेड़ी चढ़ करके यहाँ पर नृत्य और संगीत का आनंद उठाया जाता है। जो गेड़ी होती है आप सभी ने देखा होगा, ये लंबे लकड़ी के आपके क्या होते हैं, पोल्स के रूप में होते हैं, जहां पर जिसमें ऐसे फुट रेस्ट बने हुए होते हैं, है ना। ये गेड़ी होता है, इसका उपयोग करते हुए क्या करते हैं, नृत्य और संगीत का आनंद लेते हैं, लुत्फ उठाते हैं। एक समय था जब ये जो गेड़ी हुआ करता था, क्योंकि मॉनसून के समय बारिश बहुत ज्यादा होती थी, बाहर में गड्ढों में पानी भरा हुआ होता था, कीचड़ होता था, इन सभी से बचने के लिए, साथ ही सरीसृप जो होते हैं सांपों से, बिच्छुओं से बचने के लिए और अपने खेतों में कार्य करने के लिए गेड़ी का प्रयोग करते थे छत्तीसगढ़ मूल के लोग। इसलिए आज के समय में तो हालांकि इसका उस प्रकार से उपयोग नहीं होता, लेकिन ये परंपरागत रूप से हमारे लिए एक कल्चर का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है, क्या, गेड़ी। साथ ही हरेली के दिन अपने अपने घरों के द्वारों पर नीम के पौधे के जो, नीम के पेड़ के जो डगालियां होती हैं, ब्रांचेस होती हैं, उन्हें लगाया जाता है ताकि जो इन्फेक्शियस इंसेक्ट्स होते हैं और मॉस्किटोज होते हैं उनसे बचाव किया जा सके। इसके बाद में हमारा ट्रेडिशनल छत्तीसगढ़ क्विजीन बनाया जाता है, यानी कि पारंपरिक भोजन या फिर व्यंजन बनाए जाते हैं इस त्योहार के समय में। ये कौन-कौन से होते हैं हमें ये देख लेते हैं। On occasion of Hareli chila made up of jaggery, यानी गुड़ का चीला, खुरमी और गुलगुला भजिया जैसे पारंपरिक व्यंजन बनाए जाते हैं। ट्रेडिशनल छत्तीसगढ़ क्विजीन बनाया जाता है। To protect skin from damage of rain water during monsoon, oily food is consumed, यानी कि ऐसा बोला जाता है कि हरेली के समय में तैलीय जो भोजन होते हैं उसका ग्रहण करना चाहिए, उसे खाना चाहिए, ताकि जो बारिश से होने वाले आपके त्वचा को नुकसान है उससे बचाया जा सके। ये सभी हमारा किसके अंडर में आ जाएगा, जो ट्रेडिशनल छत्तीसगढ़ क्विजीन है उसके अंदर में आ जाएगा। इसके बाद में इसका और एक विविध तथ्य क्या है, इसमें कैटल प्रिजर्वेशन को भी बहुत ज्यादा क्या किया जाता है, फोकस किया जाता है। यानी कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जो पशु होते हैं, मवेशी होते हैं, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, इन सभी को क्या किया जाता है, पारंपरिक जो मेडिसिन्स होती हैं, दवाइयां होती हैं, जैसे कि शतावर, रचना।
ये सब खिलाया जाता है और उन्हें क्या किया जाता है, उनकी सेहत के प्रति ध्यान दिया जाता है। तो कैटल प्रिजर्वेशन भी किया जाता है हरेली में। ये वो सभी आयाम है जिसमें हम हरेली को एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, है ना। तो पहले हम देखें क्या परंपरागत रूप से किस तरह तरीके से मनाया जाता है। मनाने के साथ में ही जो हमारे पारंपरिक व्यंजन है उनका भी इस समय आ, क्या किया जाता है, बनाया जाता है और उसका लुत्फ उठाया जाता है हमारे छत्तीसगढ़ के लोगों द्वारा। इसके बाद में कैटल प्रिजर्वेशन भी किया जाता है। साथ ही जो हरेली है ये एक बहुत ही शानदार मैसेज भी हम सभी के लिए लेकर के आता है। Hareli marks the message of benefit of green matter along with environmental protection, यानी कि जो हरियाली होती है, पेड़ पौधे पत्ते, उनके संरक्षण के साथ साथ पूरे के पूरे पर्यावरण के संरक्षण का एक मैसेज लेकर के आता है कौन, हरियाली। जो बड़े बुजुर्ग होते हैं घर के, ये अपने बच्चों को सिखाते हैं कि हमारे आसपास में ग्रीन मैटर होना कितना आवश्यक है, है ना। भूपेश बघेल जो रहे हमारे मुख्यमंत्री, वो हमेशा एक टर्म का यूज करते रहे कि हम कंक्रीट के निर्मित जंगलों में रहते हैं, यानी कि आज जो हमें इतने सारी बिल्डिंग्स देखने मिल रही हैं, इतने सारे रोड्स देखने मिल रहे हैं, ये सभी कंक्रीट के बन चुके हैं। एक समय पर यहाँ पर क्या हुआ करता था, पेड़ पौधे हुआ करते थे और ये हरा हुआ करता था। तो जब ये हरा हुआ करता था तब वहां पर हमारे लिए ग्रीन मैटर बहुत ज्यादा था, लेकिन कंक्रीट के बने हुए भवन और ये अन्य चीजें बहुत कम हुआ करती थी, इसलिए ग्रे मैटर कम हुआ करता था। लेकिन अब ज्यादा क्या हो गया है, कंक्रीट के निर्मित बिल्डिंग्स, रोड्स, ये सारी चीजें हमें बहुत ज्यादा देखने मिलती हैं और ग्रीन मैटर हमारे लिए क्या हो जाता है, कम हो जाता है। लेकिन हमारे राज्य के जो ग्रामीण अंचल हैं उनमें आज भी जो ग्रीन मैटर है ये आपका कंक्रीट से ज्यादा है, और इसी का ही मैसेज देते हैं हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हमारे बच्चों को कि हमारे लिए हमारे आसपास में हरियाली होना कितना आवश्यक है। तो ओवरऑल इस प्रकार से हमारा हरेली तिहार को हम क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। तो ये केवल एक त्योहार नहीं है, ये हमारी परंपरागत संस्कृति से लेकर के, परंपरागत व्यंजनों से लेकर के एक समाज के समाज को अच्छे और बढ़ाने के लिए मैसेजेस के साथ में, पशुओं के संरक्षण के साथ में, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के साथ में एक ये समग्र प्रकार का हमारा क्या है, एक कल्चर है। कौन सा हरेली त्योहार कब मनाया जाता है? श्रावण मास की अमावस्या को मनाया जाता है। ये वही सब आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम चलते हैं किसमें, खेल के सेक्शन में या फिर स्पोर्ट्स के सेक्शन में।
हाल ही में छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में चौदहवीं सब जूनियर एवं जूनियर तैराकी चैंपियनशिप का क्या किया गया था, आयोजन कराया गया था। किसके द्वारा? भारतीय तैराकी महासंघ के द्वारा, यानी कि स्विमिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा क्या किया गया था, fourteenth state sub junior and junior swimming championship का आयोजन कराया गया था, जिसमें से छत्तीसगढ़ के दो लोगों ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। दो बालकों बच्चों ने क्या किया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। एक है आपकी प्रियांशी सीरिया और दूसरे हैं कौन, आदित्य सीरिया। और इन दोनों ने ही गोल्ड मेडल हासिल करने के साथ साथ जो राष्ट्रीय स्विमिंग कंपटीशन होने वाली है, राष्ट्रीय तैराकी प्रतिस्पर्धा होने वाली है बेंगलोर में सितंबर के मंथ में, उसके लिए क्या कर लिया है, क्वालिफाई भी कर लिया है। तो आप लोगों से अगले एक महीने यानी कि आपका हॉस्टल वार्डन का जो एग्जाम होगा और जो आपका सितंबर में जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है। बिलासपुर में एक आयोजन कराया गया था स्विमिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा फोर्टीन्थ स्टेट सब जूनियर और जूनियर चैंपियनशिप, जिसमें छत्तीसगढ़ की प्रियांशी सीरिया और आदित्य सीरिया ने क्या किया है, गोल्ड मेडल हासिल करके राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा के लिए चयनित हो गए हैं। दूसरा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए साल भर होने वाला है और ये है आपका क्या, कीर्ति प्रोग्राम। छत्तीसगढ़ में कीर्ति प्रोग्राम शुरू किया गया है, जिसका फुल फॉर्म है आपका Khelo India, Khelo India rising, Khelo India rising talent identification programme, Khelo India rising talent identification programme, ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है कीर्ति प्रोग्राम का। क्या है ये? खेलो इंडिया को जो भारत सरकार द्वारा खेलो इंडिया की एक स्कीम चल रही है उसको जमीनी स्तर तक पहुंचाने के लिए, यानी कि गांवों के ग्रामीण अंचलों तक पहुंचाने के लिए, दूरस्थ अंचलों तक पहुंचाने के लिए, इन क्षेत्रों से खिलाड़ियों को ले करके आने के लिए ये जो आपका खेलो इंडिया स्कीम चल रही है इसको ही इंप्लीमेंट करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कीर्ति, कीर्ति प्रोग्राम लाया जा रहा है, जिसमें 3000 खिलाड़ियों को चयनित करके उनका क्या किया जाएगा, ट्रेनिंग कराई जाएगी। और ये छत्तीसगढ़ के हर अंचल से ये खिलाड़ियों को क्या किया जाएगा, चयनित किया जाएगा। आपके लिए महत्वपूर्ण ये है कि कीर्ति प्रोग्राम का फुल फॉर्म क्या है, Khelo India rising talent identification programme क्यों लाया गया है। जो भारत सरकार का खेलो इंडिया एक स्कीम चल रहा है, प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करना है, उसके ही धरातलीय क्रियान्वयन के लिए क्या लिया लाया गया है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कीर्ति प्रोग्राम लाया गया है, जिसमें 3000 प्लेयर्स को कीर्ति के तहत रजिस्टर करके उनकी क्या करनी है, ट्रेनिंग करना है। ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। फाइनली हम चलते हैं कुछ विविध तथ्यों में, है ना। एक दो हमारे पास में विविध तथ्य हैं, जैसे सबसे पहला है स्वच्छ ट्यूलिप। ये आपका क्या है, स्वच्छ ट्यूलिप है, एक इंटर्नशिप ड्राइव है। ये ये क्या है, इंटर्नशिप ड्राइव, जो हमारे छत्तीसगढ़ के टेक्निकल बीटेक और बीई के जो स्टूडेंट्स ग्रेजुएट होते हैं, उन्हें इंटर्नशिप के माध्यम से छत्तीसगढ़ के विकास से जोड़ने के लिए क्या किया गया है, स्वच्छ ट्यूलिप नामक एक कार्यक्रम लागू किया गया है। Started in all urban local bodies, यानी कि जो नगरीय निकाय होंगे, नगर निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत, इन सभी में क्या किया गया है, स्वच्छ ट्यूलिप को शुरू किया गया है, है ना। ठीक। स्वच्छ ट्यूलिप को शुरू किया गया है किसके द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा, है ना। और ये किसके अंडर में किया गया है, ये जो आपका केंद्र सरकार की स्कीम है स्वच्छ भारत मिशन 2.0, इसके अंडर में इंटर्नशिप ड्राइव के रूप में इसे शुरू किया गया है। मतलब क्या है, केंद्र सरकार के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 अभी क्रियान्वित हो रहा है। इसके अंडर में जो नगरीय निकाय होते हैं, नगर निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत होते हैं, इनमें स्वच्छता के लिए क्या किया जाता है, सरकारी अधिकारी कर्मचारियों के द्वारा अपने कार्य किए जाते हैं। अब इसमें जो बीई और बीटेक के ग्रेजुएट्स हैं, उनका भी क्या किया जाएगा, समायोजन किया जाएगा, ताकि वो अपने शिक्षा के साथ में छत्तीसगढ़ में जो आपका सामाजिक स्थिति है नगरीय क्षेत्रों में, उसमें स्वच्छता के लिए अपना क्या कर सके, योगदान भी दे सके, साथ ही वहां से बहुत सारी चीजें सीख भी सके। इसलिए ये इंटर्नशिप ड्राइव शुरू की गई है, जिसका नाम है क्या, Swachh tulip. Internship will be based on citizen outreach, है ना। मतलब ये बहुत सारे कैटेगरीज हैं जिस पर इंटर्नशिप करेंगे हमारे students. Citizen outreach, source segregation campaign, social media campaigning, data analytics and management, monitoring and evaluation, communication etcetera. ये कुछ महत्वपूर्ण ऐसे कैटेगरीज हैं जिनके अंडर में हमारे स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इंटर्नशिप करेंगे। नाम क्या है, स्वच्छ, स्वच्छ ट्यूलिप। कहां पर लागू किया जाएगा, तो नगरीय निकायों में, निकायों में।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वही है स्वच्छ भारत मिशन शहरी दो दशमलव शून्य के केंद्रीय योजना के तहत छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा सभी शहरी स्थानीय निकायों में, शहरी स्थानीय निकायों में शुरू किया गया है। यह बीटेक और बीई स्नातक के लिए एक इंटर्नशिप अभियान के रूप में देखना मिल रहा है। इंटर्नशिप नागरिक आउटरीच, स्रोत पृथक्करण अभियान, सोशल मीडिया अभियान, डेटा विश्लेषण और प्रबंधन, निगरानी, मूल्यांकन, संचार आदि पर आधारित होगा। इसके लिए जो नोडल एजेंसी बनाई गई है वो बनाई गई है राज्य शहरी विकास अभिकरण यानी कि state urban development authority SUDA. इसके बाद में जो इंटर्नशिप है वो लगभग आठ से बारह हफ्तों की होने वाली है, जिसमें <clears throat> इंजीनियर्स का जो सिलेक्शन किया जाएगा वो नगरीय निकायों की जनसंख्या के आधार पर किया जाएगा। अगर कोई ऐसी नगरीय निकाय है जो पचास हजार तक की वहां की जनसंख्या है तो वहां पर दो इंजीनियर, पचास हजार से एक लाख है तो तीन इंजीनियर्स, एक लाख से तीन लाख है तो पांच इंजीनियर्स, तीन लाख से दस लाख है तो सात इंजीनियर्स और दस लाख से ज्यादा है तो यहाँ पर दस इंजीनियर्स को नियुक्त किया जाएगा। <clears throat> इसके बाद में इन्हें <clears throat> डिजिटल सर्टिफिकेट, इनका जो इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाने के बाद में इन्हें सूडा के द्वारा राज्य शहरी विकास प्राधिकरण यानी कि स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा एक डिजिटल सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो इनके करियर के लिए महत्वपूर्ण होगा। साथ ही इन्हें पैंतालीस सौ रुपए का स्टाइपेंड भी दिया जाएगा जो कि जो स्वच्छ भारत मिशन है 2.0 उसके कैपेसिटी बिल्डिंग फंड से इन्हें दिया जाएगा। अंतिम जो हमारे लिए विविध तथ्य है ये है विष्णु देव साय का बस्तर विजिट। हाल ही में विष्णुदेव साय जी बस्तर के प्रवास पर रहे हैं, जहां पर इन्होंने नियाद नेल्लानार स्कीम के बारे में इंफॉर्मेशन सभी को दी ही है। साथ में इन्होंने क्या किया है, छत्तीसगढ़ में चल रही जो आपकी आजीविका, ग्रामीण आजीविका मिशन है जिसका नाम है बिहान, उसके तहत जो छोटे व्यापारिक संघ हैं और महिला स्व सहायता समूहों के तीन हजार इकसठ ग्रुपों को क्या दिया है, सौ करोड़ रुपए का ऋण मुहैया कराया है। यानी कि जो बिहान स्कीम है उसके अंदर में एक सौ करोड़ रुपए का क्या दिया गया है, ऋण दिया गया है तीन हजार इकसठ छोटे व्यापारिक संघों और महिला स्व सहायता समूहों को। कहां से दिया गया है, जगदलपुर में इसे किया गया है, है ना। अब ये जो बिहान स्कीम है ये आपका क्या है?
वही है आपका हाल ही में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने जगदलपुर छत्तीसगढ़ के तीन हजार इकसठ लघु व्यापारिक समूहों और महिला स्व सहायता समूहों को सौ करोड़ रुपए प्रदान किए हैं। क्या है ये बिहान? बिहान जो है ये आपका छत्तीसगढ़ आजीविका संवर्धन समिति को कहा जाता है क्या? बिहान। और ये एक्चुअली में है क्या? ये है आपका स्टेट रूरल लाइवलीहुड मिशन, यानी कि राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में हमें छत्तीसगढ़ आजीविका संवर्धन समितियां देखने मिलती हैं, जिसको हम बोलते हैं क्या? बिहान। और इसका जो मेन आपका उद्देश्य है ये है आपका ग्रामीण अर्थव्यवस्था में ग्रामीण परिवारों की आय को बढ़ा करके एक लाख से ज्यादा करना इसका मेन क्या है, उद्देश्य है। महिला सशक्तिकरण फोकस है इसका। महिलाओं को सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से, यानी कि स्व सहायता समूहों के माध्यम से ऑर्गेनाइज करते हुए उनके लिए रोजगार सृजन करने की व्यवस्था करता है कौन? बिहान योजना। और ये बिहान योजना क्या है? छत्तीसगढ़ आजीविका संवर्धन समिति है, है ना। ये क्या करती है? महिलाओं को बत्तख पालन, मछली पालन, पशु पालन, इन सब के लिए प्रोत्साहित करती है ताकि महिलाओं का रोजगार में संवर्धन हो सके, उनका, उनकी आय बढ़ सके, उनका सशक्तिकरण हो सके और साथ में उनके परिवारों की आय क्या हो सके, बढ़ सके। ग्रामीण अंचल के परिवारों में आजीविका मिशन है क्या? बिहान। क्या इसका मेन उद्देश्य है? जो इसका प्रमुख उद्देश्य है वो है ग्रामीण परिवारों की आय को बढ़ा करके एक लाख रुपए प्रति वर्ष से ज्यादा करना। ठीक है, ये बिहान के तहत सरकार, मुख्यमंत्री ने कितने सौ करोड़ रुपए का ऋण दिया है कितनों को? तीन हजार इकसठ महिला स्व सहायता समूह प्लस स्मॉल ट्रेड ग्रुप्स को। दूसरा, इन्होंने सरस्वती साइकिल योजना जो है, सरस्वती स्कीम जो है और चरण पादुका स्कीम जो है, इसको रीस्टार्ट करने का भी क्या किया है, घोषणा किया है। सरस्वती स्कीम जो है ये स्कूल जाने वाली जो बालिकाएं होती हैं उनको साइकिल प्रदान करने का स्कीम है क्या, सरस्वती स्कीम। और जो चरण पादुका स्कीम है ये footwear to tendu leaf collectors, यानी कि जो तेंदु पत्ता संग्राहक होते हैं उन्हें चरण पादुका या फिर चप्पलें प्रदान करने का क्या है, एक आ, स्कीम है। इसको फिर से क्या किया गया है, शुरू करने का निर्णय लिया गया है या फिर घोषणा की गई है मुख्यमंत्री के द्वारा।
यही आप लोगों का इंफॉर्मेशन है। बस्तर से हमारे लिए क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हो गई। एक हो गया नियाद नेल्लानार स्कीम, फिर से वापस हमारे न्यूज में बना हो गया। दूसरा है राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, बिहान या फिर छत्तीसगढ़ आजीविका संवर्धन समिति, दोनों एक ही बात है। तीसरा हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्या, सरस्वती योजना, जो साइकिल प्रदान करने के लिए है। चौथा है चरण पादुका योजना, which is in the form of provision of footwears to tendu leaf collectors. तो हमारे लिए 28 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक हमारे लिए जो राजकीय समसामयिकी रही है वो यहाँ पर हमारे लिए समाप्त होती है। कल हम इन पर बेस करके कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप सभी के सामने लेकर के आएंगे। तब तक आप हमारे चैनल में बने रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।